हेलो एव्रीवन क्लास 10th NCRT की एक्सेसाइज 4.3 का कोशें नमबर 7 है दो डिफरेंस ऑफ स्केर ऑफ 2 नमबर इस 180 यानि की दो स्केर्स है ठीक है उनका जो डिफरेंस दिया हुआ 180 दिया हुए तो हमें वो दो नमबर निकालके बताने है तो लेट कर लेंगे लेट स्मॉलर नमबर तो स्मॉलर नमबर क्या गया नमबर बी वो मैंने एक्समाल लिया ठीक है लेट लारजर नमबर बी वाई फिर काहे दिफरेंस ऑफ स्केर्स ओफ two नमबर यानि की एक्स्केर मैनज वाई स्केर इक्वल टो 180 आपको दिया हुए और दूसरी लैन में बोलता है दो स्केर ओफ स्मॉलर नमबर जो स्केर है स्मॉलर नमबर का ठीक है इसे आप first equation दे दो इसे आप second दे दो अब second equation को first में put कर दो यहां लिखेंगे put equation second in first तो जैसे आप second को first में put करोगे आपके बास कितना आएगा यहां x square की place में हम लिख देंगे direct 8y तो 8y minus y square यहां y square equal to 180 ठीक है अब इसको हम quadratic equation की form में लिखेंगे तो y square आगया जाएगा यहां पर plus 8y और इसको ले आओ इस तरफ तो 180 equal to 0 बन जाएगा clear इतना अब minus को आप यहां से common ले लो तो minus अगर हम common लेंगे यह लिए minus common यहां रहे गया y square यह बन जाएगा minus 8y और यह बन जाएगा plus का 180 equal to 0 यह minus दूसरी तरफ जा करके खतम हो जाएगा तो यहां पर रहे गया y square minus 8y plus 180 equal to 0 ठीक है अब 180 को 1 से multiply करेंगे हमारे पास 180 आएगा और 180 के factor क्यों हो जाएगे एक तो हो जाएगा 10 और एक हो जाएगा 10 8 80 अब हमें आके चाहिए 8y तो 8y कैसे हैगा अगर हम minus का 10 ठीक है minus चाहिए हमें 8y sorry 10 और 18 होगा 10 और 18 18 तो यहां पर हम plus का रखेंगे 10 और minus का रखेंगे 18 तो answer आएगा minus का 8 ठीक है तो उसी साब से यहां पर कितना बनेगा y square y square minus यहां पर आपके पास आजाएगा 18 y plus 10 y plus 180 equal to 0 ठीक है इसके हमने factor कर दिये अब एक पेर यह बन गया दूसरा पेर यह बन गया तो यहां से y common आजाएगा bracket में कितना है y minus 18 ठीक है और यहां पर भी कितना आजाएगा same y minus 18 equal to 0 अब यहां पर कितना आएगा यह plus का 10 ठीक है अब इसे हम solve करेंगे तो दुबारा से यही बन जाएगा अब देखो यहां से एक factor तो आगया y plus 10 और एक आगया y minus 18 equal to 0 तो y plus 10 equal to 0 के साथ और y minus 18 रखतो 0 के साथ तो y की value कितनी आगई minus 10 और यहां से y equal to कितना आगया 18 अब हमें negative value टाम नहीं लेनी इसलिए इसको neglect कर देंगे और answer कितना आगया y equal to 8 तो यहां लिख देंगे हम कि जो हमारे पास y यानि कि larger number जो आया वो कितना है y आया ठीक है और अब हमें लिकानना किया देगो x square equal to अब हमें दूसरा number भी लिकानना है यानि कि एक number तो आ गया यह आगया आपके पास larger number अब हमें चाहिए smaller number तो क्या करेंगे put कर देंगे from equation second तो second equation हमारी है x square equal to 8y तो जैसे ही x square equal to 8y करेंगे y की value 18 है x square equal to 8 into 18 तो यह आ जाएगा x square equal to multiply करके यह आ जाएगा 144 ठीक है उसके बाद x यहाँ पर रह जाएगा और इसका कर देंगे under root यहाँ पर कर देंगे under root और यह plus minus आप लगा सकते हो तो x equal to कितना आ जाएगा 12 अब plus minus लगाओ चाहे मतलगाओ क्योंकि आंसर हमें positive term में चाहिए इसलिए यहाँ भी आप लगाओ चाहे मतलगाओ कोई दिक्कत नहीं x की value कितनी आ गई 12 तो यहाँ लिख सकते हैं हम कि therefore smaller number smaller number equal to 12 और larger number equal to 18 आंसर ठीक है तो यह simple सा question था question था question number 7 complete अब देखते हैं इसका question number 8 question number 8 हमारे पास है a train travels 360 km at a uniform speed एक train है जो uniform speed से कोई distance cover करती है 360 km का if the speed had been 5 km or more अगर speed हमारी 5 km प्रती गंटे की रफतार से ज्यादा हो तो it would take one hour less for the same journey यानि कि उस जगह तक पहुँचने के लिए वो एक गंटा कम लेगी ठीक है एक आर कम लेगी find the speed of train हमें निकालने train की speed अब मैंने आपको एक जब हमने इस तरह को कोशन किया था तो मैंने आपको क्या बताया था कि अगर हमारी speed क्या हो speed अगर हमारी increase हो ठीक है तो हमारा जो time है time कितना लगता है speed increase हो यानि कि speed ज्यादा हो तो time हमारा कम लगता है ठीक है यानि कि time हमारा कम हो जाएगा और अगर speed हमारी क्या हो speed हमारी decrease हो तो time हमारा increase कर जाता है यह चीज मैंने आपको बता रखी थी कि speed increase तो time decrease और speed decrease तो time increase अब इस case में क्या है जो speed है हमारी वो increase कर रही है ठीक है speed increase कर दिए तो time हमारा कम हो जाएगा और speed अगर decrease कर जाती तो time increase जाता है अब देखते हैं इसको कैसे करेंगे तो let कर लो सबसे पहले जो distance आपको दिया हुए ठीक है उसे हम लिख लेंगे तो total distance यहां से आ जाएगा total distance total distance आपको पता है कितना है 360 km let कर लेंगे uniform speed of train तो uniform speed कितनी आगी train की वह लेंगे हम x km पर ठीक है अब more speed है तो यहां लिखेंगे more speed of train more speed कितनी हो जाएगी x में यह 5 जादा ठीक है तो यहां जाएगा x plus 5 km पर ठीक है अब हमें पता है कि जो time का formula है time equal to distance upon speed होता है ठीक है तो time यहां पर जब हम uniform speed से चले ठीक है uniform speed से चले तब हमारा time क्या था मान लो वो हमारा time था t ही था मैं इस case की बात कर रहूं यहां पर ठीक है वो हमारे पास t ही था और distance कितना था उसका distance तो 360 रहेगा चाहे वो इसके लिए हो चाहे इसके लिए ठीक है और जो speed थी वो थी x km clear रहे तना और दूसरे case के लिए के करो इसे आप first equation दे दो अब आजाओ more speed की बात करते है तो time थो हमारे पास t रहेगा ठीक है अब speed कितनी है x plus 5 है और distance कितना है देखो अब time यहां पर time की बात किया तो question में के दिए अगर time sorry अगर हमारी क्या है speed ज़्यादा है तो time वो 1 or less लेगा यानि कि time हम क्या कर देंगे यहां minus 1 ठीक है time क्या हो गए decrease यहां आ जाएगा 360 अपोन में x plus 5 अगर time हमारा क्या होता time हमारा sorry speed अगर हमारी कम होती तो time ज़्यादा लगता तब यहां पर हम plus करते अब speed क्या है ज़्यादा है और time कम है speed ज़्यादा time कम इसलिए हमने इसको minus कर दिया इसे दिए दो second equation put कर देंगे put equation first in equation second तो first equation क्या है यह है और second यह है तो second equation को मैं हारा इडन कर रहा हूँ t minus 1 equal to 360 divide में x plus 5 अब इस t के place में आ जाए गए 360 upon 360 upon x यहां पर minus 1 equal to 360 upon x plus 5 ठीक है अब आप चाहो तो इस 1 को दूसरी तरफ shift कर सकते हो तो यहां से करो 360 upon x equal to 360 upon x plus 5 यह वहां जाकर के plus 1 हो जाएगा ठीक है और इसके upon में 1 कर दो तो LCM ले लेंगे तो यह आ जाएगा 360 divide में x equal to x plus 5 आ गया LCM हमारे पास यहां आ गया 360 और plus यहां पर आ जाएगा x plus 5 क्योंकि 1 से इसको multiply करेंगे डिवाइड करेंगे और यह as it is आ जाएगा ठीक है उसके बाद के अगरो cross multiply कर दो cross multiply किया तो यह वहां चला जाएगा यह यह बन जाएगा 360 into x plus 5 equal to यह x यहां चला जाएगा x into 360 plus x plus 5 solve करते हैं तो 360 x plus 360 को 5 से करेंगे तो 1800 आएगा यहां पर 360 x plus x square plus 5 x यहां पर x भी आएगा साथ में 360 x अब देखो यह 360 x और यह 360 x cancel हो जाएगा ठीक है हमारे पास कितना रहा 1800 equal to x square plus 5 x आप क्या करेंगे हम कि यह जो 1800 उसको दूसरी दरब वेज देंगे ठीक है तो यहां बन जाएगा यह बन जाएगा आपके पास x square plus 5 x minus 1800 equal to 0 ठीक है उसके बाद 1800 के हम factor कर लें तो 1800 के factor आएगे 40 और 45 अब यहां चाहिए हमें प्लस का 45 ठीक है तो माइनस का हो जाएगा 45 प्लस का हो जाएगा 40 equal to 5 आंसर तो यह बन गया x square minus 45 x plus 40 x minus 1800 equal to 0 एक पेर यह रहा दूसरा पेर यह रहा यहां x common आ गया x minus 45 आ गया सेम यहां पे x minus 45 equal to 0 और यहां पर आ जाएगा plus 40 ठीक है तो एक factor आ गया x plus 40 और एक आ गया x minus 45 5 equal to 0 x plus 40 को रखतेंगे 0 के साथ और x minus 45 को भी 0 के साथ तो x की value आ गया यह वहां जाकर के minus 40 बन जाएगा और यहां पर x equal to plus का 45 तो यह तो neglect हो जाएगा क्योंकि speed हमारी minus में नहीं आएगी answer कितना आ गया x equal to 45 तो यहां लिखतेंगे therefore uniform speed of train equal to 45 km per hour answer ठीक है तो यह था हमारा question number 8 अब करते है question number 9 को question number 9 के बोलता है two water taps together can fill a tank in 9 is to 3 upon 8 hours यानिकि दो नल हैं जो एक साथ खोले जाते हैं और वो पानी को भरते हैं 9 is to 3 upon 8 hours में the tap of larger diameter takes 10 hour less than the smaller one यानिकि जो जिस नलके का diameter क्या है जिस नलका जो diameter वो बढ़ा है वो 10 गंटे कम लेता है किससे बड़ा छोटे वाले से to fill the tank separately यानिकि separately अगर वो टैंक भरेगा तो वो 10 गंटे कम लेगा find find the time in which each tap can separately fill the tank तो time निकाल के बताओ कि separate separate वो नल दोनों नल कितनी देर में उस पानी को भर देंगे ठीक है separately अलग अलग करके माल लो हमारे पास क्या है यह हमारे पास क्या है एक नल है ठीक है यह स्मॉल टैप है यह हमारे पास क्या है स्मॉल टैप है और एक हमारे पास क्या है इसका जो स्मॉल डायमेटर है और इसका हम थोड़ा सा बड़ा डायमेटर कर लेंगे ठीक है यह हमारे पास इसका बड़ा डायमेटर आगए clear अबात और यहां पर क्या है यहां टैंक लगाया गया ठीक है जब बोलते हैं कि जब इन दोनों नलों को एक सार छोड़ा जाए ठीक है दोनो नलों को एक साथ छोड़ा जाए तो जो पानी है वो भरने में लगाएगा 9 is to 3 upon 8 hours ठीक है और अगर इन्हें हम अलग-अलग करके खोलें तो बोलता है कि तो larger tap जो बड़े वाला tap है ठीक है वो 10 गंटे कम लेगा छोटे वाले से 10 गंटे कम लेगा छोटे वाले से यानि कि 10 गंटे ज्यादा लेगा तो निकाल के बता दो कि दोनो नलों ने कितना कितना टाइम जो है लिया होगा ठीक है तो यहां सिंपल सी बात है कि इस लाइन को आप पूरा पूरा as it is लिखता हूं कि two two water taps together can fill a tank कितना जाएगा nine is to three upon eight hours और इसे हम fraction से chain कर देंगे ठीक है तो nine is the 72 72 को plus three किया 75 upon eight hours आ जाएगा ठीक है 75 upon eight hours आ गया अब इसमें एक condition है देखो hours की बात चली है ठीक है तो यह भरता है दोनों इकटे अब एक घंटे में कितना पानी भरेगा तो in one hours ऐसे question में one hour को लेके चला करो एक घंटे में कितना भरेगा यह one hour आ गया ठीक है upon में 75 upon में eight जो कितना जाएगा eight upon 75 hours इतनी बात clear है ठीक है यह भी काम आपका फिर next हम क्या करेंगे 10 hour less की बात की है तो उसे पहले आपके करो let कर लो let time taken by small या फिर smaller tap तो छोटे वाले नल से कितना time लगा होगा मालो हमने वो ले लिए अब यह तो निकल गया फिर यहां का है कि बड़ा वाला नल जो है वो 10 गंटे कम लेगा ठीक है किस से छोटे वाले से तो टीटू की जो वैल्यू आएगी वह वह जाएगी टीवन माइनस 10 यानि कि छोटे में से 10 आर कम तो यह आपके पास एक कंडिशन आगई ठीक है फिर अब हम इस लाइन की बात करें इन वन आर में ठीक है हमने total के लिए तो निकाल दीए कितना अब निकालेंगे हम इन वन आर work done by small tab तो small tab के जरीए एक दिन का काम कितना होगा 1 upon t1 और larger के साथ 1 upon t2 जैसे कि हम मान लो example लें कि आपको कोई essay दिया लिखने को ठीक है वो दिया आपको 10 दिन के लिए 10 दिन के लिए दिन के लिए तो आप कैसे लिखोगे मान लो Monday को आपने लिखा 1 upon एक essay लिखा तो total कितन लोगे 1 upon 10 फिर Tuesday को आपने लिखा तो वो गया 1 upon 10 पिर लिखा आपने वैडनेस लेगो तो वह जाएगा 3 upon 10 ठीक है इस तरह से up to so on 10 upon 10 आप कितने दिनों में या फिर कितने गंटों में वह उसको कितने दिनों की बात किया तो कितने दिनों में आप उसको कर सकते तो यहां प लिखते हैं के इन वन आर इन इन वन आर इन वन आर इन वन आर टाइम तो इन वन आर वरक बाय स्मॉलर टैप तो स्मॉलर टैप ने कितना काम किया 1 upon T1 और इन वन आर वरक बाय लार्जर टैप तो वो कितना किया 1 upon T2 देखो अब T2 की बात है तो T2 की value हमने के लिए थी T1-10 तो यहां लिख देंगे हम T1-10 ठीक है यह अब हमारा simple बन गया clear इतना अब क्या करो इन दोनों को हम add कर देंगे ठीक है यहां पर 1 upon T1 plus 1 upon T1-10 और आज की बात है तो हमारे पास कितना आया था 75 upon 8 यह था टोटल और वन आर के लिए आया था 8 upon 17 75 तो यहां लेंगे हम वन आर के लिए 8 upon 75 इतनी बात के लिए रहे अब कर दो इसका LCM कितना आ गया T1 into T1-10 ठीक है यह तो as it is यहां पर रहेगा T1 से T1 कट जाएगा आपके पास रहेगा T1-10 बीच में प्लस अब T1-10 से यह T1-10 कटेगा हमारे पास रहे जाएगा T1 अब के अगर हो क्रोस मल्टिप्लाई करवा देंगे तो यहां जाएगा 75 इन्टू यहां पर देखो T1 और यह T1 कितना आगा है टू टी टू टी वन ठीक है और माइनस का 10 अपोन में इस क्रोस मल्टिप्लाई को कर रहे हैं तो अपोन में नहीं आएगा यह वहां जला जाएगा एट इन्टू देखो यार इसको ना इस तरह से मत करो ठीक है यहां पर आप क्या करना पहले तो LCM ले लिया है LCM आगया था हमारा T1 इंटू T1 माइनस 10 अए था और उपर आ गया था T1 माइनस 10 प्लस T1 इकोल टू 8 अपोन 75 ऐसे स्टेक कम होगी अब यह 2T1 आ गया 2T1 प्लस यहां पर सोरी 2T1-10 अपोन में कितना है इसको मल्टिप्लाई कर तो T1 स्केर माइनस 10T1 ठीक है और यहां पर आ गया 8 अपोन 75 उसके बाद कर देंगे प्रोस मिल्टिप्लाई अब असान हो गया करना ठीक है यह 75 तो चला जाएगा यहां पर 75 इंटू 2T1-10 इक्वल टू 8 इंटू T1 स्केर माइनस 10T1 ठीक है 75 को 2 से करेंगे तो 150T1 और इसके साथ करेंगे तो 750 इक्वल टू यहां कर दो 8T1 स्केर माइनस 80T1 इतनी बात क्लियर है उसके बाद के गरो इस सारी टर्म को दूसरी तरप से जाओ तो यहां 0 हो ज स्केर माइनस 80T1 स्केर यह प्लस का 150 वहां जाकर माइनस 150 टीवन बन जाएगा और यह वहां जाकर के प्लस का 750 बन जाएगा ठीक है उसके बाद 0 इक्वल टू यहां पर कितना जाएगा 8T1 स्केर इन दोनों को क्या गर दो जोरी यहां पर न 8T1 आएगा 80T1 इन दोनों को प्लस यह दोनों प्लस हो जाएगे तो माइनस का 230T1 आएगा प्लस 750 अब चाहो तो आप इसको घुमा के लिख सकते हो तो यहां लिख देंगे हम 8T1 स्केर माइनस 230T1 प्लस 750 इक्वल टू 0 ठीक है अब देखो इस 750 को 8 के साथ मिल्टिप्लाई करवा के हमें कितना मिलेगा 750 को 8 से किया 800 जा 0 85 जा 40 86 जा 48 48 को करेंगे हम 4 से सिक्स थाउजन आ जाएगा ठीक है अब 6000 के फेक्टर कितने कितने हो जाएंगे यह फेक्टर हमारे पास हो जाएगा एक देखो अगर मैं 200 को 30 से करूं ठीक है तो 32 जा 6 और बाकी 30 तो यह आ गया 200 और यह 30 ठीक है इन दोनों को प्लस करेंगे तो माइनस का 230 कैसे माइनस माइ माइनस का 200 माइनस का 30 यानिकि माइनस 230 तो यह आ अगया 8 Đिवन से माइनस 230 प्लस 750 एक Pasadra से इह तो यहां से आक पेर यह रहा दूसरा लचती तो मbeiten को मन आ सकते हैं यहां पर ढंक से देख ना तो एट अपर दैखना तो ऑ 8 औम ने भादे एक ठीक साथ में T1 भी common निकाल दिया bracket में यहां से एक टी बचा ठीक है एक टी यहां पर बचा और साथ में अब यहां पर 200 200 को करो 8 से डिवाइड कर लो 200 को 8 से 8 2 जा 16 आ गया ठीक है कितना बचा 4 8 5 जा 40 तो यह आगे यहां पर minus 25 यह चीज यहां पर है तो यही चीज यहां पर भी आ जाएगी T minus 25 equal to 0 और यहां पर कितना आ जाएगा यह यह आ जाएगा हमारे पास minus का 30 ठीक है तो एक फेक्टर तो यह बन गया 8 T minus 30 8 T1 minus 30 और दूसरा क्या आ गया दूसरा आ गया T minus 25 equal to 0 यहां से 8 T1 minus 30 equal to 0 और T minus 25 equal to 0 यहां आप देखो यह चला जाएगा दूसरी तरफ यानि की 8 T1 equal to 30 और यह आ गया T equal to 25 फिर यहां पर next page में करते हैं तो यहां पर आ गया मेरे पास मैं दूबार लिख रहा हूं 80 बनाया था मेरे पास equal to 30 और T आ गया था मेरे पास 25 तो T1 कितना आ गया 30 upon 8 इसको cancel out करेंगे 248 और यह 15 तो T1 आ गया 15 upon 4 और यहां से T1 कितना आ गया 25 तो इसे हम ले लेंगे और इसे नहीं लेंगे ठीक है वैसे तो दोनों answer है ठीक है तो इसको ले लो यहां से हमारा काम निकल जाएगा जैसे ही T1 equal to 25 upon sorry 25 आ गया इसे तो neglect कर दो ठीक है 25 आया तो यहां से हमारे पास जो यह equation है यह इस equation को first दे दो तो therefore equation 1 becomes यहां करेंगे हम therefore equation first become first equation क्या बन जाएगी T2 equal to T1 minus 10 तो T2 कितना आ गया T1 कितना है 25 minus 10 तो T2 की value आ गई यहां से minus करेंगे 15 ठीक है तो आप लिख सकते हो therefore time taken by time taken by smaller tap equal to कितना लिया smaller tap के लिए T1 था तो यह आ गया हमारे पास T1 की T1 था न तो T1 की value आ ट्वाइब 5 hours ठीक है और time taken by larger tap वो आ जाएगा 15 hours answer clear है इतना ठीक है इस question को आप एक बार repeat करके दुबारा देख सकते हो आपको अच्छे से clear हो जाएगा ठीक है और फिर भी अगर doubt लगे तो आप comment करके इस question को पो सकते हो और इस वीडियो में इतना है अगर वीडियो आपको चील की प्ली लाइक शेयर कमेंट जरूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ जाते साथ शेयर करें और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि next ज